ये टिथ बेटे आपके कैसे टूटे?
पापा ने तोड़े।
इसके दांत तोड़ दिए गए बच्ची के और जब इंसाफ के लिए पुलिस स्टेशन में जाया जाता है तो खुद की ही ज़मानत करवाई जाती है।
उन्होंने।
है। बच्चे अपने टीथ बताओ। ये बच्ची है एनजीओ जियो और जीने दो के दरवाजे जो हैं तमाम उन विक्टिम लोगों के लिए खुले हैं जो अपनी लड़ाई बड़ी मुश्किल से लड़ रहे हैं। ये बच्ची है। बच्चे अपने टीथ बताना। ये टीथ बच्चे आपके कैसे टूटे?
पापा ने तोड़े।
इसके दांत तोड़ दिए गए बच्ची के और जब इंसाफ के लिए पुलिस स्टेशन में जाया जाता है तो खुद की ही ज़मानत करवाई जाती है। मैं बहुत ज़्यादा इस वक्त मेरी 53 ईयर एज है। ये तीन चार साल से मैं ये दे, देख रहा हूँ। काफ़ी ज़्यादा केस हमारे पास बच्चियों के आते हैं और हम कोशिश ये करते हैं कि वुमेन सेल में उनको भेज दिया जाए ताकि उनको इंसाफ मिले। मेरी पुलिस स्टेशन udhampur से एसएसपी साहब से डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन से ये अपील है कि संस्था रजिस्टर्ड है। अगर संस्था किसी को भेजती है तो उसका काम होना चाहिए, उसको इंसाफ मिलना चाहिए, ना कि वो लोग हमारे दरवाज़े पे आएँ। ज़्यादा दरवाज़ा जो है एडमिनिस्ट्रेशन का खुला रहना चाहिए इंसाफ के लिए। वहीं पे आ रहा हूँ। पूरे जम्मू कश्मीर में डिस्ट्रिक्ट, एक डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर पे एक वुमेन सेल बना हुआ है और मैं ये नहीं कहूँगा वो काम नहीं कर रहे हैं, लेकिन कहीं ना कहीं जब इस तरह के विक्टिम लोग हमारे पास आते हैं तो हमें ये लगता है कि इंसाफ जो है वो नहीं मिल रहा है और उसी इंसाफ की आवाज़ के लिए जियो और जीने दो जो है वो खड़े होगा, पूरी तरह लीगल उनको एड्स देगा और ये हमारी कोशिश रहेगी हर वो बच्ची जो विक्टिम है उसको इंसाफ मिले। जब तक उसको इंसाफ नहीं मिलेगा, आज हमने मीटिंग करके फैसला किया है, यही बच्ची नहीं, इसके अलावा हमारे पास पांच और केस हैं, ऐसे केस हैं जिनके ऊपर खाम खा के मुकदमे चल रहे हैं बच्चियों पे और बच्चियां जो हैं अपने घर पे नहीं पहुंच पा रही हैं। तो यही हमारी अपील है कि इन बच्चियों को इंसाफ मिले, ये बच्चियां जो हैं अपने घर में रहें। ये औरत जो है, अब ये बच्ची जो है जिसका स्कूल जाने का टाइम है, मैं पिछले दिनों देख रहा था आपके ही माध्यम से कि स्कूलों के बच्चे जो हैं वो स्कूल में जा रहे हैं। ये बच्ची कैसे स्कूल जाएगी जबकि इसकी किताबें, इसका सब कुछ उस, इसके घर में है। इस बच्ची के लिए कौन वो करेगा? क्या बच्चा आपका मन नहीं करता स्कूल जाने का?
करता है।
आपके बुक्स कहाँ हैं?
घर में।
घर में हैं। तो इस बच्ची के लिए हमें मिलके आवाज़ उठानी है। सबको, समाज का, पूरे समाज की एक जिम्मेदारी बनती है कि ऐसी बच्चियाँ जो इस वक्त इस माहौल में हैं, इनको इस माहौल से बाहर निकाल के अच्छी नशोनुमा में लाया जाए, तभी जाके वुमेन एम्पावरमेंट की, बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ की और वो सारे स्लोगन जो माननीय प्रधानमंत्री जी के हैं साकार होंगे, जब हम इन पे मिल के और प्रण करेंगे कि इनको इंसाफ मिले और ये काम अपने अच्छे तरीके से अपनी ज़िंदगी जी सकें। तो लास्ट में मैं मीडिया का बेहद शुक्रगुजार हूँ जो कवर करता है और आखिर इन विक्टिम लोगों को इसका इंसाफ मिलता है। Thank you. जियो और जीने दो।
मेरा नाम सुनीता शर्मा है, मैं वाइफ ऑफ सुशील कुमार फंग्याल की रहने वाली हूँ। और उन्होंने जब से मेरी शादी हुई है तब से जी मुझे टॉर्चर करते आ रहे हैं, मुझे जीने नहीं दे रहे हैं। जब से मेरी मेरी शादी हुई है मैं फिर भी इन हालातों में वहाँ पे रह रही हूँ। इन्होंने मुझे इतना टॉर्चर कर रखा हुआ है कि मैं मुझे तो मुझे मेरी बेटी को भी नहीं बख्शा जा रहा है। पहले मुझे दहेज के बारे में कहते हैं कि तू तो दहेज का मलाई है, तो फिर मुझे पानी भी नहीं लेने देते थे। मेरे मेरा फिर मैं अपने भाई के आगे रोई जाके कि मुझे ऐसे ऐसे, मेरे भाई ने मेरी मदद की, मुझे नल भी लगा के दिया घर में। तो अभी मैं अभी और पानी भी नहीं भरने के लिए तो वो भी लेके दिए मुझे सन टैक्स की टैंकी बड़ी। तो पिछले महीने की चौबीस तारीख की बात है कि मेरे पति ड्रिंक करके आए, उन्होंने मेरे बच्चे को धक्का दिया, पूरे दांत तीन दांत तोड़ दिए। तो मैंने अपने इसको पाँच मिनट को सांस नहीं आई तो इसके मुंह से इतना ब्लड आ रहा है, पूरे कपड़े भर चुके हैं, पूरे पिल्लो कवर भर चुका है। मैं डर के मारे मैंने अपनी माँ को फ़ोन किया कि मम्मी ऐसे ऐसे हो गया है। तो उन्होंने मेरे पति ने मुझे बोला तो अगर तूने फ़ोन किया तो उन्होंने दुपट्टा लिया मेरे बांधा मेरे गले के गले में और बोला कि अगर तूने अपनी माँ को फ़ोन किया तो तुझे अभी इधर ख़त्म कर दूंगा। ये मेरी बेटी रोने लगी, चलाने पापा नहीं ऐसे मत करो। मैंने भी ऐसे बोला मैं कर मैं फ़ोन बंद कर देती हूँ, मैं नहीं बोलूँगी। तो फिर दूसरे दिन मुझे बोलते, मैंने अपने मैं फिर मैंने सास ससुर को बोला कि ऐसे ऐसे उन्होंने मेरी बेटी को मार, मेरी सास बोलती तेरी बेटी को मार थोड़ी दिया है उन्होंने। तो
इसके बाद आप पुलिस में गए?
मैं हाँ मैं फिर उधर गई, पुलिस थाने में गई तो मैंने उन वहाँ पे ऐसे ऐसे बोला कि उन्होंने सारा कुछ माना भी मेरे पति ने पुलिस वालों के आगे, उल्टा उन्होंने हमारी मेरी माँ के ऊपर ही केस डाल दिया और हमारी उधर पुलिस उधर कोर्ट में जाके हमारी जमानत करवाई और मेरे पति को भेज दिया। अगर मुझे मुझे नहीं ये बताया तो तूने कहाँ जाना है। तो मैं एक महीना हो गया मुझे मायके में रहते हुए। अब मैं पुलिस भी लेके उधर गई तो उन्होंने ताले लगाए हुए हैं, मुझे घर में नहीं घुसने दिया जा रहा है। मेरे बच्चे के पे, पेपर हैं, इसके स्कूल से रोज़ फ़ोन आ रही है कि बच्चे को स्कूल में भेजो इसकी तो मुझे घर में जाने, मेरे सरपंच को भी फ़ोन किया वहाँ वहाँ की संतोष कुमारी है हमारे मोहल्ले के, तो बोला उन सरपंच ने मुझे बोला कि मैंने तेरा कोई ठेका नहीं ले रखा है, अगर सरपंच ही ऐसी बात करेंगे तो हम किसके पास जाएंगे। अगर वो उन बोलती है कि मुझे तेरे तेरा क्या फ़ायदा है, मुझे इस घर से दस वोट मिलेंगे।
तो मैं मैं तेरे मैं तेरे लिए कुछ नहीं कर सकती हूँ। मैं फ़ोन करती हूँ, वो वो फ़ोन भी नहीं उठाते हैं। घर में पहुँचाया जाए। मैं मैं ग्यारह साल हो, हो गया मुझे वहाँ पे रहते हुए तो मुझे ठीक तरह से मेरे मुझे अपने घर में पहुँचाया जाए। ना चाहती हूँ। बिल्कुल भैया उनका ठीक नहीं था उन्होंने उन, उन्हीं का साथ दिया। उल्टा मैं मेरे ऊपर उन्होंने मेरे मेरी माँ के ऊपर उन्होंने कहा कि जमानत करवाई कोर्ट में जाके उन्होंने उन्हीं का साथ दिया हमारा।